और फिर खतरा खतरा करके डरा डरा के उसकी अलग अलग संस्थाएं बना ली। कोई संविधान यात्रा निकाल रहा है, कोई संविधान का पाठ कर रहा है, कोई संविधान का पाठशाला चला रहा है, कोई संविधान का विमोचन कर रहा है, कोई संविधान बांट रहा है, कोई संविधान छाप रहा है। लोग चार चार सौ रुपये का संविधान बेच रहे हैं जो सौ रुपये का पड़ता है, पचास रुपये का पड़ता है, पैसे कमा रहे हैं। लोग संविधान के नाम पर चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, संविधान दिवस मना रहे हैं, संविधान की कस्में खा रहे हैं, संविधान का पाठ कर रहे हैं, संविधान का प्रियम्बल पढ़ रहे हैं, संविधान का लेकर फोटो छपवा रहे हैं।
Sura mere majjapamma datthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
ये दो बात बहुत इंपॉर्टेंट हुई आज की। और तीसरी बात है हमारी, जो हमारा रूटीन का समण संघ का कंसेप्ट होता है, क्योंकि हमारे कुछ नए साथी भी आए होंगे जो ये जानना चाहेंगे कि आखिर समण संघ है क्या। दरअसल अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो अभी दो दिन बाद 26 नवंबर है। 26 नवंबर को संविधान दिवस है। संविधान देश ने अडॉप्ट किया, माना, बन के पूरा हुआ, संविधान सभा में पास हुआ, लागू तो बाद में हुआ। तो संविधान दिवस को सबसे पहले जो विजय मानकर हैं उन्होंने मनाया। भारत में सबसे पहले संविधान दिवस उन्होंने मनाया है। उनका नेट पर उनका वीडियो है, सबूत है इस बात के, क्योंकि पहली बार उन्होंने मनाया, काफ़ी पहले मनाया। उसके बाद ये डंप हो गया क्योंकि मनाने के लिए पैसे चाहिए, लोग समझे नहीं, जाने नहीं। फिर इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मनाया। अभी मनाया सत्रह अठारह में, शायद सोलह या सत्रह अठारह मनाया या पंद्रह में मनाया था, मैं एग्जैक्ट मुझे डेट याद नहीं क्योंकि मैंने चेक नहीं किया। उसके बाद फिर हमने मनाया, यानी समण संघ ने मनाया। समण, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक बार मनाया, पर हमने पकड़ लिया इसको कि भाई ये समण, ये जो संविधान है ये समणों का है, क्योंकि इसमें सम लिखा हुआ है, सम, समण, सम संविधान। तो हमने इसको प्रमोट किया, हमने इसका प्रचार किया, हमने इसका प्रसार किया। पहले साल हमने लगवाया तो लगभग हम इंडिया गेट पे गए, वहाँ बैठे, वहाँ लोगों को बुलाया, हम ही हम दिखाई दिए और कोई था नहीं। उसके बाद में दोबारा लगा, इसका खूब प्रचार किया तो लगभग दो ढाई हज़ार जगह ये मना। दोबारा तीसरे साल जब इसका प्रचार किया तो ये दस एक हज़ार जगह मना। बाद में ये और मने लगा। पर अब हम पछताते हैं, हमें लगता है कि हमें इसको प्रमोट नहीं करना चाहिए था, संविधान दिवस को नहीं मनाना चाहिए था, क्योंकि संविधान दिवस भी ऐसा ही हो गया जैसे आरक्षण है। आरक्षण को लोग जब आरक्षण का इस्तेमाल करते थे और आरक्षण लेते थे तो आरक्षण को ख़त्म करने के लिए जो गवर्नमेंट आई उस समय उसने पांच ओएम जारी किए आरक्षण को ख़त्म करने के लिए इनडायरेक्ट वे में, क्योंकि इसका कानून नहीं है। ये आज भी भारत में बिना कानून के चलता है। अगर कोई आरक्षण ना दे आपको, या आरक्षण बदल दे, या आपका आरक्षण खा जाए, या कोई झूठा प्रमाण पत्र बना के नौकरी ले ले, तो उसको कोई सजा वजा नहीं है, जो चाहे वो कर सकता है। आरक्षण देने वाले आरक्षण दें या ना दें, कोई सुनवाई नहीं होती, क्योंकि इसका कोई कानून नहीं है। ये एक कागज़ के पन्ने पर चलता है, जो ओ एम, ओ एम बोलते हैं, जिसको ऑफिस मेमोरेंडम बोलते हैं, उसके आधार पर चलता है। तो जो ये ऑफिस मेमोरेंडम चलता है, ओएम के आधार पर चलता है, वो पाँच ओएम आए जो संविधान को ख़त्म करने वाले थे। और उसके बाद फिर सरकारी कर्मचारी अपने संविधान को, अपने प्रमोशन को बचाने के लिए इकट्ठे हुए, तीन चार बार वो रामलीला मैदान में इकट्ठे हुए, उसमें दो एम वापस हुए, एक आधा अधूरा हुआ, पर लागू ऐसे ही हुए। तो उसके बाद जितने भी लोग थे, क्योंकि वो जो सभाएँ लगी उसमें लोगों ने पैसा बहुत दिया, चंदा बहुत आया, चंदा बहुत आया, मीटिंग बहुत लगी, तो पैसा देने में हमारे लोग पीछे नहीं हटे। तो बहुत सारे लोगों ने आरक्षण बचाने का काम शुरू कर दिया। आरक्षण नहीं बचा, पर आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति, आरक्षण बचाओ समिति, आरक्षण बचाओ सम्मेलन, आरक्षण बचाओ रैली, मतलब साल दर साल एक परंपरा सी बन गई कि आरक्षण बचाना है। लोग नए नए मैदान में आते गए, उसी संगठन में से टूट टाट के दूसरे बन, बन जाते थे, आरक्षण नाम पे पैसे लेते थे। यूपी में फिर आरक्षण चला गया तो फिर वहाँ पे कुछ लोग सक्रिय हो गए, फिर पैसे देने लगे लोग। पर आरक्षण की इतनी मुहिम चलने के बाद भी आरक्षण बचा नहीं। आरक्षण खत्म करने वालों ने सीधा आरक्षण खत्म ना करके आरक्षण जिस विभाग में, जिस नौकरी में, जिस डिपार्टमेंट में मिलता था वो डिपार्टमेंट ही बेच दिए या ख़त्म कर दिए या नौकरियाँ ख़त्म कर दी या प्राइवेट कर दी या एडहॉक कर दी या टेम्परेरी कर दी, पर नौकरियाँ ख़त्म कर दी। नौकरियाँ ख़त्म हो गई तो आरक्षण ख़त्म ऑटोमेटिक हो गया, कहना नहीं पड़ा पर आरक्षण ख़त्म हो गया। तो इतने सारे संगठनों को जो पैसा दिया, इतने सारे संगठनों के साथ जो खड़े हुए और इतने सारे संगठनों को जो मदद दी या इतने सारे संगठन जो आरक्षण बचाने आए, वो कामयाब क्यों नहीं हुए? क्योंकि सभी लोग लग गए आरक्षण बचाने पे। चारों तरफ आरक्षण बचाने की रैलियां, सम्मेलन होने लगे, लोग नए नए भाषण देने लगे, दुनिया भर का आरक्षण पढ़ाने लगे, पर इकट्ठे नहीं हुए। इकट्ठे नहीं हुए इसलिए उनके खुद के डिपार्टमेंट भी बिक गए। जो डिपार्टमेंटों के नेता नेतागिरी कर रहे थे उनके खुद के डिपार्टमेंट बच गए, पर उनको इस बात की शर्म नहीं है कि हम आरक्षण बचाने गए थे, आरक्षण तो छोड़ो हमारे डिपार्टमेंट ही चले गए। कोई पूछता नहीं, वो बताते नहीं, फिर वो इधर उधर की बातें करते रहते हैं। तो जो हश्र आरक्षण का हुआ बचाते बचाते, वही संविधान का हो रहा है। 26 नवंबर संविधान डे है, अब गवर्नमेंट नहीं मनाती इसको, और जो लोग संविधान का मजा ले रहे हैं या संविधान का पूरा फायदा उठा रहे हैं वो भी नहीं मनाते, उनका तो काम चल रहा है। पर जिनको संविधान कुछ देता था और उनके अधिकार चले गए, उनको बनाने की मजबूरी है। उसमें सवर्ण लोगों का एक छोटा सा हिस्सा है जो सबसे नीचे आता है। तो हुआ क्या कि हर आदमी को एक नया काम मिल गया। कह रहे भाई अब आरक्षण वाला काम तो चलेगा नहीं, क्योंकि अब किस मुंह से आरक्षण के लिए पैसे मांगेंगे, अब कैसे कहेंगे कि आरक्षण बचाओ, अब तो लोग पैसे नहीं देंगे, कहेंगे तुम झूठे हो, ये तो डिपार्टमेंट बिक गया तो आरक्षण क्या बचाओगे। तो संविधान बचाने के लिए पहले तो उन्होंने प्रचार किया संविधान खतरे में है, खतरे में, खतरे में, पर किसी ने बताया नहीं खतरा क्या है और कैसे दूर होगा। और फिर खतरा खतरा करके डरा डरा के उसकी अलग अलग संस्थाएं बना ली। कोई संविधान यात्रा निकाल रहा है, कोई संविधान का पाठ कर रहा है, कोई संविधान का पाठशाला चला रहा है, कोई संविधान का विमोचन कर रहा है, कोई संविधान बांट रहा है, कोई संविधान छाप रहा है। लोग चार चार सौ रुपये का संविधान बेच रहे हैं जो सौ रुपये का पड़ता है, पचास रुपये का पड़ता है, पैसे कमा रहे हैं। लोग संविधान के नाम पर चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, संविधान दिवस मना रहे हैं, संविधान की कस्में खा रहे हैं, संविधान का पाठ कर रहे हैं, संविधान का प्रियम्बल पढ़ रहे हैं, संविधान का लेकर फोटो छपवा रहे हैं, संविधान की बड़ी बड़ी चित्रमालाएं बन रही हैं, संविधान के कंपटीशन हो रहे हैं, संविधान का पता नहीं क्या क्या हो रहा है संविधान के नाम पे।
पर संविधान नहीं बच रहा और संविधान बचेगा भी नहीं। तो हमें लगा कि हमने गलती करी, क्योंकि ये लोग फिर उसको व्यापार बना के, धंधा बना के संविधान को भी लग गए काम पे। पर किसी ने भी नहीं सोचा कि संविधान बचता कैसे है, संविधान खतरे में कैसे है। संविधान खतरे में नहीं है, खतरे में संविधान से जो लाभ लेने वाले लोग हैं वो हैं। जिनको लाभ मिल रहा है और ज़्यादा मिला है संविधान से, वो क्यों बदलें संविधान को? उन्हें तो बड़ा मज़ा आ रहा है, उनकी तो ज़िंदगी बढ़िया हो गई। पर जिनके कुछ अधिकार थे और वो संविधान के तहत में जा रहे हैं, उनको लगता है कि पहले वाले अधिकार आने चाहिए। यानी झगड़ा इस बात का है कि जो अधिकार हमें वहाँ लिखे हुए हैं वो हमारे वापस आने चाहिए। इसको संविधान बचाना कहते हैं कि संविधान वापस आने चाहिए। तो संविधान के अंदर अपने अधिकार के जो अनुच्छेद हैं या अनु, अनु जो जो टिप्पणियां हैं, जो वहाँ हमारे आर्टिकल लिखे हुए हैं, वो वापस आए या वो ठीक हों या और जुड़ें, उसको कहते हैं संविधान बचाना। तो उसको कैसे बचाएंगे? संविधान में कोई भी आर्टिकल या कोई भी धारा या कोई भी अगर वहाँ एक्ट जुड़ता है तो वो बहुमत से जुड़ता है और बहुमत से ही खत्म होता है। और बहुमत लोगों की जनसंख्या पे निर-, वो करता है, निर्भर करता है। तो आप जनसंख्या को जुटा लीजिए, बहुमत को जुटा लीजिए, आपको पार्लियामेंट जाने की जरूरत नहीं है, आपको एमएलए एमपी बनने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ संख्या को शो करना है। संविधान को पता चल जाता है कि ये संख्या हमारी है या नहीं है। इस बात को लेके हम पिछले कई सालों से, लगभग 2004 के बाद से लेके आज 19 साल होने वाले हैं, हम लगातार बात कर रहे हैं। कभी हम प्रेसिडियम बनाते हैं लोगों का प्रेसिडियम, ताकि लोग आएँ इकट्ठे हो जाएं। कभी हम आंध्र प्रदेश आंध्र भवन में मीटिंग लगाते हैं, कभी हम जगह जगह जाके लोगों से मिलते हैं, कभी उनकी मीटिंगों में जाते हैं, कभी उनको कहते हैं भाई इकट्ठे हो जाओ, पर नेता नहीं इकट्ठा होने दे रहे हैं, क्योंकि नेताओं की रो, रोजी रोटी और धंधा खत्म हो जाएगा। जैसे अभी संविधान दिवस के ऊपर सबने अलग अलग लगाई है संगति, अगर ये संविधान दिवस सब एक साथ मना लेते तो संविधान बच जाता, वो वो भी बच जाते, गारंटी थी इस बात की, क्योंकि लाखों करोड़ों की संख्या है। अगर एक वॉइस, एक आवाज़ होगी और एक तरह का झंडा होगा और एक तरह की बात होगी और एक साथ होंगे तो गवर्नमेंट मान लेती है बात को, संविधान मान लेता है बात को। पर जब अलग अलग होंगे तो गवर्नमेंट भी मजे से बैठी रहती है। तो क्या जरूरत पड़ी है जब तक तो खुद ही अलग अलग होकर मर रहे हो, तो संविधान तो बाद में बचेगा, पहले तुम ही बच जाओ। इस ये समस्या को देखते हुए समण संघ ने सभी जितने भी हमारे नेता हैं उन सबको कहा भाई इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, नहीं मारे जाएंगे। पर कोई इकट्ठा नहीं हुआ। जब कोई इकट्ठा नहीं हुआ तो सोचा भाई हम ही इकट्ठे हो जाए साधारण लोग, तो यह साधारण लोग इकट्ठे होने लगे और साधारण लोग इकट्ठे होके वी द पीपल के नाम से हम इकट्ठे हुए। पर जैसा कि मनुष्य का स्वभाव होता है, एक साथ तो बदलता नहीं है। वी द पीपल के नाम से इकट्ठे होने शुरू हुए तो कुछ लोगों ने इसमें कहा कि मुझे राजनीति करनी है, तो उनको कहा भाई बहुमत से बात कर लो। तो बहुमत ने कहा जी राजनीति नहीं करेगा संघ, ये तब तक संघ नहीं था, तब तक वी द पीपल था, राजनीति नहीं करेंगे हम। तो वो लोग चले गए। अब वो ये तो कहते नहीं किसी के हमें राजनीति करनी थी इसलिए चले गए। कुछ लोगों ने कहा जी कि हम चंदा इकट्ठा करेंगे, यहाँ व्यापार करेंगे। उनको कहा भाई व्यापार अलग करो और चंदा यहाँ इकट्ठा होगा नहीं। उनका चंदे का काम, क्योंकि चंदा धंधा है, जो लोग चंदा इकट्ठा करते हैं वो कुछ जमा करते हैं, कुछ खा जाते हैं, तो चंदे का बात यहाँ खत्म हो गई। कुछ लोगों ने कहा कि भाई हम तो यहाँ एक मत और एक धर्म की बात करेंगे। उनसे कहा भाई देखो संविधान के अंदर या संघ के अंदर एक मत एक धर्म की बात नहीं होती। मत और धर्म संविधान ये कहता है कि आपका पर्सनल मैटर है, इसको आप पर्सनल लेवल पर लें, ये सामूहिक मैटर नहीं है। आप किसी संघ को या किसी संविधान पे अपना मत या अपना धर्म या मजहब या रिलीजन नहीं थोप सकते। आपको संवैधानिक दायरे में देश के अंदर संविधान के तहत चलना होगा और हम संविधान को नेता मानते हैं, इसलिए यहाँ एक मत की और एक, एक विचारधारा की बात नहीं चलेगी। यहाँ सबकी विचारधारा सबके साथ अपनी अलग अलग है और हम किसी की विचारधारा को छोटा बड़ा नहीं कहते। तो जो लोग यहाँ एक मत का, एक धर्म का, एक मजहब का काम करने आए थे वो भी चले गए। अच्छा हुआ, क्योंकि अपना मंतव्य बताया और चले गए, इसमें बुराई कोई बात नहीं है, जिस व्यक्ति को जो अच्छा लगे वो करे। तो उसके बाद में फिर वो लोग वी द पीपल का टाइटल लेके चले गए कि हम वी द पीपल के नाम से काम करेंगे। हालांकि वो कामयाब नहीं हो पाए क्योंकि उनका सोच वोच कुछ था नहीं, इतना ही सोच था नेता बनना है, पैसा इकट्ठा करना है। पर जो बड़ी सोच के लोग थे उन लोगों ने कहा कि हम पुराने संघ पे काम करेंगे। पुराने संघों के नियम खोदे गए, पुराने संघों के नियम आए, यहाँ एक एक करके डिस्कस हुए, यहाँ पिछले तीन साल से लगातार नियमों को खोद रहे हैं, खोद रहे हैं, तो पुराने नियम निकल के लाए। तो पहला नियम निकाल के लाए केवल समण। हम पहले भी समण थे और अब भी समण हैं, तो यह ये जो सुख और ये जो विकास और ये जो सुरक्षा का काम हम कर रहे हैं, जो हमारा उद्देश्य है, ये केवल समणों के लिए है, इसमें वर्ण की एंट्री कभी नहीं हो सकती। फिर ये बात हुई कि भाई चंदा नहीं लेंगे ना चंदा देंगे, क्योंकि चंदा ना पहले लिए गए हैं और ना तो खर्चा क्या चलेगा, तो सब अपना अपना खर्चा अपने आप उठाएंगे, अपनी रोटी अपने आप लेके आओ, अपना किराया अपने आप दो, अपना खर्चा अपने आप उठाओ, और जो सामूहिक खर्चा है उसको मिलके जो एक्टिव संघी है वो उठाएंगे। फिर बोले भाई राजनीति में कभी नहीं जाएंगे, तो संघ कभी राजनीति में जाते नहीं, तो बात खत्म हो गई। तो इसका रजिस्ट्रेशन नहीं कराएंगे, ना यहाँ पद होगा, ना पोस्ट हो, मंच होगा, ना माला होगी, तो भाई काम कैसे करेंगे? तो पुराने पैटर्न पे काम करेंगे। टेम्परेरी रूप से जिम्मेदारियां जो लेना चाहेगा उसको जिम्मेदारी संघ देगा और संघ को ही वो रिपोर्ट करेंगे, व्यक्ति को नहीं करेंगे। यानी व्यक्ति को कोई रिपोर्ट नहीं करेगा, संघ को करेंगे। तो यहाँ एक तारीख को हाउस लगता है, संघ जिम्मेदारी देता है आपस में पास करके, और संघ ही उसको, संघ ही काम करते हैं और संघ ही खुद ही संघ को रिपोर्ट करते हैं। इसका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा कभी भी, चाहे कुछ भी हो जाए। तो वह भी संघ के जो आदेश हैं जो हम मिल के बनाते हैं वो सबसे ऊपर होंगे। ठीक बात है भाई, संघ के आदेश सबसे ऊपर होंगे हमारे। ये ऐसे नियम करके हमने दस गोल्डन नियम यहाँ बनाए, और भी नियम हैं, और दसवां नियम हमने ये बनाया कि ये नियम कभी बदले नहीं जाएंगे, ना ही इन्हें कोई छेड़ सकता है, ना ही कोई हटा सकता है, ना ही ये टेढ़े हो सकते हैं, ना ही ये मेढ़े हो सकते हैं, ये चलेंगे। और ये दस अमत नियम हमारे जो दस विनय हैं ये लगातार इसके आधार के ऊपर चलेंगे। तो ये काम चल, ये, ये काम चलने लगा। इस काम के चलने से बहुत सारे संगठनों को परेशानी होती है।
होनी चाहिए, क्योंकि जो बातें संगठन को ख़त्म करती हैं वो इसमें नहीं है। bamcef ने तीन बातें कही थी कि वो नॉन एजिटेशनल है, कभी धरना प्रदर्शन नहीं करेगी, वो नॉन रिलीजियस है, किसी मत को नहीं मानेगी, और वो non non religious, non agitational और नॉन पॉलिटिकल है, यानी वो राजनीति में नहीं जाएगी। वो बात लोगों को बहुत पसंद आई, पर जैसे bamcef के टुकड़े हुए उसने नेतागिरी भी शुरू कर दी, सबने अपनी अपनी पार्टी बना ली, उन्होंने धर्म और मजहब भी ले लिया। बेशक वो अच्छा धर्म है, अच्छा मत है, पर नहीं लेना चाहिए था, क्योंकि अगर आप बुद्ध को मत मानते हो, रिलीजियस मानते हो, तो नहीं, नहीं, नहीं लेना चाहिए था। सबका अपना अपना अलग अलग है। और उन्होंने प्रदर्शन भी शुरू कर दिए, धरना प्रदर्शन शुरू कर दिए और गवर्नमेंट के अगेंस्ट भी बोलने लगे। पहले वो कहते थे कि हम डिमांड नहीं करेंगे, अब वो डिमांड भी करने लगे, हमको ये दो, हमको ये दो, हमको ये दो। उससे लोगों का यकीन और विश्वास टूट गया। इस यकीन और विश्वास के जो बहुत सारे लोग पहले से जमा थे वो सारे सारे संघ में आगे बढ़ने लगे, खींचने लगे। संघ बिल्कुल ठीक चलता है। कारण यह है कि संघ के अंदर कोई व्यक्ति नहीं है, कभी जीवन में कोई व्यक्ति आएगा भी नहीं। ये संघवाद पे चलेगा, यानी कि ये व्यक्तिवाद पे नहीं चलेगा। यहाँ केवल संघवाद है, इसका भी एक नियम है कि यहाँ केवल संघवाद रहेगा। तो जब व्यक्ति नहीं रहेगा तो व्यक्ति इसको अपनी इच्छा से मोड़ नहीं सकता। तो जब भी संघ का नियम होगा या संघ कहीं मुड़ेगा, संघ की इच्छा से मुड़ेगा, संघ के द्वारा मुड़ेगा, संघ के लिए मुड़ेगा और संघ पास करेगा। तो कोई अगर इसमें गड़बड़ होती है तो उसको शुद्ध कर लेते हैं। इसका एक नियम है कि जो संघ को घात करेगा वो संघ में कभी उसकी वापसी नहीं होगी। तो संघ में कोई घात करता नहीं और संघ की विचारधारा के अंदर ही रहना है, कोई विचारधारा दूसरी इसमें चलेगी नहीं। ये नियम पुराने संघ के नियम है। पर जब ज़्यादा खुदाई की और ज़्यादा पता किया तो पता चला, अरे यही नियम तो पूरी दुनिया में सारे संघों ने ले रखे हैं। जो बुद्ध के विनय पिटक में लिखे हुए हैं वो उनके धम्म के नियम हैं, धम्म के संघ के, क्योंकि बुद्ध का जो संघ था वो धम्म का संघ था। पर बुद्ध जब बुद्ध नहीं थे, सिद्धार्थ गौतम थे, उससे पहले वो जिस संघ के मेंबर बने इक्कीस साल की उम्र में, वो धम्म का संघ नहीं था, वो साधारण हमारे जैसे लोगों का संघ था। और वो भी साधारण इक्कीस साल के लड़के थे जो शाक्य समण संघ में गए। इसलिए संघ पहले से स्थापित है और इसके सबूत लगातार मिलते रहते हैं। बस वही संघ है। हमारे यहाँ बहुत सारे शब्दों का निषेध है। जैसे हम किसी गवर्नमेंट को गाली नहीं देते, हम किसी गवर्नमेंट के नेता को या राजनेता को कुछ नहीं कहते, हम उसका नाम भी नहीं लेते। हम किसी रिलीजन का आपस में नाम नहीं लेते, किसी का मत जो भी है, चाहे वो अच्छा है बुरा है, उसके साथ है, हम उसका जिक्र नहीं करते। हम किसी के देवी देवता को भी गाली नहीं बकते, हम किसी की किताबों को भी गाली नहीं बकते, हम कोई रिलीजियस झगड़े यहाँ पैदा नहीं करते, हम गवर्नमेंट की किसी जो नियम पास हुआ है पार्लियामेंट में उसकी आलोचना नहीं, आलोचना नहीं करते, हम किसी के विरुद्ध कोई बात नहीं करते, हम केवल समणों की बात करते हैं, समणों के महापुरुष की बात करते हैं। समणों के जो उनतीस लाख नेता हैं, जो उनतीस लाख संगठन हैं, चाहे वो सामाजिक संगठनों के हैं हजारों की संख्या में, चाहे वो राजनीति के हैं हजारों संख्या में, चाहे वो लड़कों के दलबल सेना आर्मी है हजारों की संख्या में, चाहे वो भिक्खु भंते और संत और इनके मतों के हैं, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों के हजारों की संख्या में संगठन है, हम उनको बोलते हैं, उनको कहते हैं कि अरे भाई तुमको अकल नहीं है क्या, इतनी सारी राजनीतिक पार्टी बना ली तो जीतोगे कैसे, हमें बता दो, आओ बहस करते हैं, जूम पर आ जाओ। हम उनसे कहते हैं भाई ये तुम क्या कर रहे हो, इतने सारे सामाजिक संगठन बना लिए, तुम्हारे क्या उद्देश्य अलग अलग हैं जो तुम अलग अलग रहते हो, ये क्या झगड़ा है क्या नहीं है। उनको हम बोलते हैं कि इनको बंद करो, एक करो। लड़कों को कहते हैं कि भाई सारे लड़के जब तक एक साथ नहीं होंगे और वो एक छत्र छाया में नहीं आएंगे, जीत नहीं सकते, चाहे कुछ हो जाए, अलग से पार्टी बना के क्या करोगे, क्या अलग से झगड़े करोगे, उग्र आंदोलन करोगे, जेल में चले जाओगे, गोली मार देंगे। तो वो उनको समझाते हैं। जो हमारे सरकारी कर्मचारी लोग हैं उनको कहते हैं भाई तुम अलग अलग हुए, तुम्हारे डिपार्टमेंट में गए, तुमको अब तो समझ में आनी चाहिए, तुम्हें अभी भी समझ में नहीं आती है। ये सारी चीज़ें हम उनको बताते हैं, उनको कहते हैं और फिर उनको कहते हैं आओ आगे बहस करते हैं जूम पर आ जाओ, जहाँ कहोगे वहाँ आते हैं, आओ बहस करते हैं कि तुम ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकते, ये गारंटी है, आओ बहस कर लो इस बात के ऊपर। पर उन्हें भी पता है कि वो ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकते, हमें भी पता है कि वो ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकते, हमें भी पता है कि भारत में जो लोग कामयाब हैं वो संगठन से नहीं संघ से कामयाब हैं। उनको भी पता है कि ये समण संघ जो चल रहा है ये एक दिन अपना परिणाम दे के आएगा। पर जब व्यक्ति राग में, द्वेष में, पद में, मंच में, माला में, इसमें फंस जाता है, जब उसको कुछ मिलना शुरू हो जाता है, कहीं ज़मीन जायदाद बना लेता है, कोई भवन मठ बना लेता है, उसका कुछ बन जाता है, तो कहता है जो होगा देखा जाएगा, मुझे तो इसी में मज़ा आ रहा है, तो उसको छोड़ना बड़ा भारी पड़ता है। इसलिए वो मरने को तैयार होता है पर छोड़ने को तैयार नहीं होता। ये समस्या है, इस समस्या से हम लड़ रहे हैं। इसीलिए आपको इनवाइट करते हैं कि आप सबके सब लोग इकट्ठे हो जाएं। और इकट्ठे होने के लिए समण संघ से बेहतर कोई प्लेटफॉर्म मिलेगा नहीं, क्योंकि इसमें कोई चंदा वंदा नहीं है, इसमें कोई नेता वेता नहीं है, इसमें कोई धर्म मत, इसमें कोई रीजन नहीं है। इसलिए सारे संतों को बुलाया है ग्यारह फरवरी को। समणों के जितने संत हैं सब आओ, ना कोई छोटा है ना बड़ा है। संतों में ही आपस में झोल है, संत ही आपस में लड़ते रहते हैं। एक संत दूसरे संत के अनुयायियों को देखना पसंद, संत तो सारे चले गए, संत तो एक भी नहीं है, पर उनके अनुयायी दूसरे संत के अनुयायी को देखना पसंद नहीं करते। अरे भाई तुम्हें तुम्हारे संत ने ये थोड़ी बताया है कि तुम आपस में लड़ना। मेरे को एक समण संत बता दो जो ये कहता हो कि हमें आपस में लड़ना है, एक समण संत बता दो। आपको एक समण संत नहीं मिलेगा जो आपस में लड़ने के लिए बोलता हो। तो अनुयायी क्यों लड़ रहे हैं भाई? जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ है। उस गड़बड़ को पकड़ने के लिए सारे समण संतों का समागम चार सौ पाँच सौ साल बाद लगेगा, ग्यारह फरवरी को दिल्ली में तालकटोरा स्टेडियम में। क्योंकि खर्चा हमें सबको अपना अपना उठाना होता है, इसलिए जो लोग यहाँ आएंगे वो अपने खाने का, बैठने का, तालकटोरा स्टेडियम का, लाइट का, साउंड का, सिक्योरिटी का, वहाँ जो मैनुअल पाव लगेगी उनका, खाने इसका हलवाई का, इल्ले का, बिल्ले का, ये सारा खर्चा मिला के एक व्यक्ति का तीन सौ पचास रुपये है। और जो नौजवान है हमारे दस से लेकर बीस साल तक, उनका एक सौ पचहत्तर रुपये यानी आधा है। और छोटे बच्चे तो संघ के ही होते हैं, इसलिए उनका सिर्फ पच्चीस रुपये है जो उनके गले में डोरी पड़ेगी। ये है। तो आप यहाँ अपना कोई जो काम करना चाहें या जो आना चाहें या जो संघ को आके देखना चाहें, जो सारी बात समझना चाहें वो अपना यहाँ बात करें, हैंड रेज करें, अपनी इच्छा जाहिर करें, इसको देखें, कोई बात समझ में नहीं आती है तो प्रश्न करें, प्रश्न खूब करें, जब तक प्रश्न नहीं करेंगे तब तक जीतेंगे नहीं। मेरी किसी बात से अगर किसी समर संघी को कोई आहत हुआ हो, कोई हानि हुई हो, तो मैं उससे और संघ से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि।